अस्सलाम वालेकुम welcome to my YouTube channel. I hope आप ठीक होंगे, सर्दी से बचे होंगे और आज मैं आपके साथ हार्टलेस का नेक्स्ट पार्ट शेयर करने वाली हूँ। I know story थोड़ी सैड, थोड़ी डिप्रेस है, लेकिन ये ऐसी है, इसको हम कॉमेडी में या फिर लाइट हार्टेड नहीं कर सकते। I am sorry, नहीं तो फिर स्टोरी का सारा मज़ा ख़राब हो जाएगा। सो, जैसी स्टोरी है उसको वैसा ही समझ के और वैसे ही एक्सेप्ट करके सुने। तो चलें स्टोरी की तरफ चलते हैं। विंग जो कि आप बहुत बार ट्राई कर चुका था अपनी प्रेगनेंसी को टर्मिनेट करने के लिए और उसने कितनी अजीब अजीब चीज़ें खाई थी, लेकिन उसका बच्चा भी तो शायद ढीठ ही था अपने बाप की तरह, और जिससे कुछ भी नहीं होता था और उल्टा विंग को ही सज़ा मिलती थी। हाँ, वांगजी उससे ज़्यादा फिज़िकली टॉर्चर नहीं करता था, बल्कि वो उससे मेंटली टॉर्चर करता था। उसे ऐसी ऐसी बातें याद दिलाता और ऐसी ऐसी बातें उसको सुनाता था कि विंग का दिल तो टूट के चिकना चूर ही हो जाता था। लेकिन विंग भी कहाँ ही बाज आने वाला था, वो आखिर क्यों ही इस इंसान का बच्चा पैदा करेगा, कोई उसको भी तो समझे। मामा जो कि बार बार बात उसको समझाती थी, उससे कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए कहती रहती थी और वो बात चुपचाप उनकी तरफ देखता ही रहता। मामा आप कॉम्प्रोमाइज़ कर सकती थी क्योंकि आप अंकल से प्यार करती थी, आपको धोखा मिला लेकिन आपने फिर भी वांगजी को एक्सेप्ट किया, उसे पैदा किया, लेकिन हमारे बीच में ऐसा कुछ नहीं है। मैं वांगजी से बिल्कुल प्यार नहीं करता और ना ही मैं उसको अपना हस्बैंड एक्सेप्ट करता हूँ। वो जो कुछ मेरे साथ करता है आप देख रही होती हैं ना, जानती हैं ना आप सब। हाँ, लेकिन तुमने देखा ना जब से तुम प्रेग्नेंट हुए उसने तुम्हें मारा नहीं है। हाँ, नहीं मारा, उसने मेरी बॉडी पे नहीं मारा, लेकिन वो मेरे दिल पे हर रोज़ और हर वक्त ही चोट देता रहता है और वो तो मैं आपको दिखा भी नहीं सकता। I am sorry mama, I know आपको अपने बेटे से और उसके बच्चों से प्यार होगा, लेकिन मुझे इन दोनों में से किसी से भी कोई प्यार नहीं है। उसने पास ऐसे ही गुस्से से ही बोला था और मामा जो कि हाँ अब उसको सूप पिला के जा रही थी और ऐसा करने के लिए उन्हें वांगजी नहीं बोला था। वो चाहता था कि वो विंग का और उसके बच्चे का ख्याल रखें और ये काम उन्होंने खुशी खुशी कर भी लिया था। और अब विंग जो कि वैसे ही चेन से बंधा हुआ था, उसके दिल में एक ख्याल ही आया था, हाँ वो भी अब मर जाएगा और यही सबसे अच्छा मौका है। वांगजी जो कि घर नहीं था और अभी उसके आने में थोड़ा टाइम ही था, वो ऑफिस गया हुआ था और फिर विंग जो कि मामा को फिर से बुला रहा था। मामा प्लीज़ मेरी बात सुनें, ये चेन खोल देंगी क्या? वो एकदम नर्म लहजे में बोल रहा था। चेन? लेकिन तुम्हें पता है ना, प्लीज़ खोल दें, मुझे वॉशरूम जाना है, आप तो जानती हैं मैं प्रेग्नेंट हूँ और प्रेगनेंसी में मैं कैसे कंट्रोल करूँ।
उसने बोला था और फिर मामा जो के पास अब कीज़ ही ढूंढ रही थी, उन्हें की मिल चुकी थी और उन्होंने वो हथकड़ी जो कि चेन के साथ बंधी थी उससे खोल ही दिया था। देखो जल्दी आ जाना। हाँ बिल्कुल, आप फिक्र ना करें। वो जल्दी से अपने हाथ से वो चेन उतार रहा था और फिर वो एकदम से जैसे उठा था और इससे पहले कि मामा उसे रोकती या वो आवाज़ देती, वो दरवाज़ा खोल के बस बाहर ही भाग चुका था। और थैंक गॉड उस वक़्त कोई भी गार्ड नहीं था, वो सारे शायद लंच ही करने गए थे और विंग के लिए अच्छा मौका था, उसे बिल्कुल नहीं रहना। वो बस अब नीचे जा रहा था सीढ़ियों से जल्दी जल्दी उतर के वो बाहर आप गेट की तरफ ही भाग गया था और वॉचमैन जो कि उसको देख रहा था, विंग ने जैसे उसको भी धक्का ही दिया था और पता नहीं इतने ज़्यादा ताकत उसमें कहाँ से आ गई थी। वो अब बाहर निकल चुका था और जाके सीधा रोड पे खड़ा हो चुका था और आप जैसे वो रोड के बीचों बीच खड़ा था, अपने दोनों बाजू फैला के और आंखें बंद करके। हाँ कोई भी गाड़ी आए और उसे बस मार के चली जाए, वो यही चाहता था। वो भी मर जाएगा, ये बच्चा भी मर जाएगा, सब किस्सा यहीं तमाम हो जाएगा। और कितनी सारी गाड़ियाँ वहाँ से गुजर रही थीं, लेकिन कोई भी किसी को क्यों ही मारेगा। और फिर एकदम कोई गाड़ी आ ही गई थी, लेकिन वो जैसे आधे इंच के फासले पे रुक ही गई थी। विंग जो कि बिल्कुल मरने के लिए रेडी था, उसने अपनी आंखें डर से बांध ही रखी थी और फिर गाड़ी से कोई निकला था और कोई और नहीं, वो वांगजी था जो कि जल्दी घर आ गया था और उसने देख लिया था विंग का ये कारनामा। वो उसे एकदम पकड़ के आप जैसे घसीटते हुए अंदर लेके जा रहा था। तुम्हारी हिम्मत भी कैसे हुई ये सब करने की, और कहाँ मार के हो तुम सब लोग? एक पागल नहीं तुम सबसे संभाला जाता। वो जैसे अपने सारे नौकरों को आवाज़ें दिए जा रहा था। वो सब डरते डरते अब उसके सामने इकट्ठे हो गए थे और विंग जो के पास अभी तक उसके साथ ऐसे घसीटे ही जा रहा था। और किसने खोली इसकी चेन, बताओ मुझे किसने खोली, मैं उसकी जान ले लूँगा। तुम लोग बहुत ज़्यादा नालायक और केयरलेस हो, तुम्हें बिल्कुल ध्यान नहीं रहता, मैं जान से मार डालूंगा एक एक को। और उसने अपनी कार निकाल ली थी जो कि अब वो हमेशा ही अपने पास रखता था। और अब सारे नौकर जैसे डर से कांपे ही जा रहे थे और फिर मामा जो के डरते डरते उसके आगे आई थी। मैंने खोली, इसने बोला मुझे वॉशरूम जाना है, मैं मार डालूंगा सबको। उसने एकदम से जैसे गन आगे की थी और फिर अपनी माँ को देख के वो पीछे भी काट चुका था। आपको पता नहीं है क्या ये क्या करना चाहता है? हाँ तो मुझे ये थोड़ी पता था कि ऐसे भाग जाएगा या मरने की कोशिश करेगा। मामा जो कि आप शर्मिंदा ही थी और वो डर रही थी अगर विंग को या उसके बच्चे को कुछ हो जाता तो वो क्या ही वांगजी को जवाब देती। सब नौकर अब दोबारा से काम में लग चुके थे और अब विंग की बारी थी वांगजी की पनिशमेंट लेने की। और तुम बहुत शौक चढ़ रहा है तुम्हें मरने का, क्या बोला था मैंने, मेरे बच्चे को कुछ भी नहीं होना चाहिए, तुम्हें मरना है तो बाद में मरना, चलो तुम। वो उसे दोबारा से पकड़ के आप।
वहीं पे ला चुका था और उसे बांध भी दिया था। हम्म तो मैं अब तुम्हारे लिए कुछ करता हूँ जो कि देख के तुम्हें हाथ से ज़्यादा ही खुशी होने वाली है। वो गया था और अब वो विंग के रूम से, जो कि पहले वो कभी यूज़ करता था, उसकी माँ की कितनी सारी तस्वीरें लेके आ गया था। ये कौन है? हाँ सासू माँ, बेचारी मर गई, तुम भी इसकी तरह मरना चाहते हो। और ये तुम्हारे पास उसकी आखिरी निशानियाँ ही हैं ना, कुछ तस्वीरें ही बची हैं ना। विंग जो कि अब उन तस्वीरों को देख रहा था, इन्हें कुछ मत करना प्लीज़। अरे क्यों नहीं कुछ करूँगा, और वैसे भी ये तो तस्वीरें हैं ना, तुम्हें दर्द ही क्यों हो रहा है? उसने एक एक कार के जैसे विंग की आंखों के सामने उन तस्वीरों को फाड़ना ही शुरू कर दिया था। प्लीज़ रुक जाओ, I am sorry, मेरी माँ की तस्वीरों को कुछ मत करो विंग, आप पूरा रिक्वेस्ट ही कर रहा था। क्यों ना करूँ, हाँ बड़ा तकलीफ़ हो रही है तुम्हें, बहुत दर्द हो रहा है। ये ये बेजान चीज़ें, ये कागज़ के टुकड़े तुम्हें इतना ज़्यादा दर्द दे रहे हैं। और सोचो मेरा बच्चा जो तुम्हारे अंदर है, क्या उसको मरने पे दर्द नहीं होगा जो तुम उसे मारने जा रहे थे? बोलो क्या उसके अंदर जान नहीं है? वो एकदम जैसे अब विंग के सामने आ गया था और उसने विंग को बालों से ही पकड़ लिया था और विंग ने अब दर्द से दोबारा ही आंखें बंद कर ली थी। हाँ उसे पता था अब एक और थप्पड़ पड़ने ही वाला है, लेकिन वांगजी ने उसे मारा नहीं और वो उसे अब दोबारा से बस उसके बालों से ही पकड़ के खींचे जा रहा था। तुमने ये क्या किया? हम्म तुम इतने बड़े जानवर हो सकते हो, मैंने सोचा नहीं था। तुम तो मुझे बुरा कहते हो ना, लेकिन तुम क्या इंसान हो जो एक बच्चे को उसके पैदा होने से पहले ही मार रहे हो। इनफैक्ट तुम मेरे से भी ज़्यादा बुरे हो, तुम मुझसे बड़े जानवर हो। हाँ हूँ मैं, और ऐसा तुमने मुझे बना दिया है। तुम कैसे मुझे टॉर्चर करते हो, और क्या मैं इंसान नहीं था? अपने उस बच्चे के लिए तुम्हें इतना दर्द हो रहा है जो अभी दुनिया में आया नहीं, जिसको तुमने देखा नहीं, जो अभी शायद कुछ टिश्यू से ज़्यादा नहीं बना होगा। और मैं एक जीता जाता इंसान था, मैं जो पूरे उन्नीस साल ज़िंदगी गुजार चुका था, तुमने मेरे बारे में एक बार भी नहीं सोचा। तुमने मेरी ज़िंदगी बर्बाद कर दी, मुझे जीते जी मार दिया। अपने बच्चे के लिए तुम्हें दुख हो रहा है और मैंने जो सब खो दिया उसका क्या? वो मैं नहीं जानता, मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। और जो तुमने किया है वो बुरा है, और पहले भी तुम्हारे बुरे कामों की तुम्हें सज़ा मिली है। मैं बहुत प्यार से तुम्हें कह रहा हूँ, मैं सब ख़त्म कर दूँगा, तुम्हारी माँ की ये रही सही तस्वीरें भी जला दूँगा, तुम्हारा घर वो मैं बुलडोज़ करवा दूँगा, एक एक निशानी ख़त्म कर दूँगा। और अगर तुम नहीं चाहते मैं ऐसा करूँ तो तुम भी आराम से रहो, और मेरे बच्चे को कुछ नहीं होना चाहिए। अगर मेरे बच्चे को कुछ हुआ तो फिर मैं जो करूँगा मैं तुम्हें बता ही चुका हूँ। वो उसे धमका रहा था और फिर उसने दोबारा से मामा की एक तस्वीर पकड़ ली थी जो कि मामा और पापा की शादी की थी, और विंग पास उसको देख रहा था। जला दूँ क्या? कितनी अच्छी है ना? नहीं प्लीज़ इसे मत जलाना, I am sorry.
ओके ठीक है, अब तुम इतना कह रहे हो तो मान जाता हूँ। वैसे भी मैं तो बहुत अच्छा हूँ, मैं तो अपने बच्चे और उसकी मामा से बहुत प्यार करता हूँ, सच में। वो आप बोल के एकदम से जैसे विंग को किसी करना शुरू हो गया था और विंग जो कि हमेशा की तरह बस बेजान बुत की तरह ही रहेगा, वो कोई भी रिस्पॉन्स नहीं देगा। खुश रहा करो और अच्छे से खाया पिया करो, और तुम्हें तो शुक्र करना चाहिए कि तुम्हारे पास ये प्रेगनेंसी का टाइम है जब तुम मुझसे और मेरे टॉर्चर से बचे हुए हो, वरना तो याद है ना तुम्हें। वो जैसे अब उसे आँख मार के बोला था और अब वो दोबारा बाहर ही चला गया था और विंग जो कि अपनी माँ की तस्वीर के टुकड़ों को देख के बस रो ही सकता था और क्या ही कर सकता था। हाँ, अब उससे क्या करना था, सब्र ही करना था जो कि हमेशा से ही उसका काम था और बाकी का टाइम उसने वैसे ही गुजारा था। और आज वो सुबह सुबह ही पेन में था और वांगजी जो के बाद जल्दी जल्दी सबको ऑर्डर ही दिए जा रहा था, मेरा बच्चा इस दुनिया में आने वाला, तुम लोग क्या ही कर रहे हो, चलो चलो जल्दी से रेडी हो जाओ सब लोग। उसने कितनी सारी चीज़ें मंगवा ली थी और विंग जो के पास अब बेड पे दर्द से रोए जा रहा था। अरे क्यों ही रो रहे हो, अरे नाजायज़ बच्चे को संभालना इतना भी मुश्किल नहीं होता। वो उसकी तरफ देख के बोला था और साथ में वो स्माइल भी कर रहा था और विंग को तो जैसे उसके अल्फाज और ही ज़्यादा दर्द दिए जा रहे थे। वो उसे अब उठा के जल्दी जल्दी गाड़ी में हॉस्पिटल भी ले गया था और बाकी का टाइम भी तो बस विंग के लिए किसी अजाब से कम नहीं था। वो बहुत ज़्यादा पेन में था और वांगजी जो कि अपनी मामा के साथ ही था, वो ऑपरेशन थिएटर के बाहर बस चक्कर पे चक्कर लगाए जा रहा था। उसे बहुत ज़्यादा इंतज़ार था अपने बच्चे का, ताकि वो अपने बच्चे को दिखा के उसकी माँ का दिल और ही ज़्यादा जला सके, उसे और ज़्यादा मेंटली टॉर्चर कर सके। हाँ, अब जब भी वो उसे नाजायज़ बोलेगा, वो उसका बच्चा उसके सामने कर देगा, कितना मज़ा आएगा। वो जैसे खुद ही सोच के खुद ही खुश हो रहा था। और तभी नर्स जो कि ऑपरेशन थिएटर से बाहर ही आई थी। कांग्रेट्स सर, क्या हुआ बताएं, क्या हुआ, बेटी हुई या बेटा? दोनों। क्या? हाँ सर, आपके दो दो बच्चे हुए हैं, एक बेटी और एक बेटा। नर्स उसे बता रही थी और वांगजी की खुशी का कोई ठिकाना ही नहीं था। उन्होंने उसे एक बच्ची ला के दी थी जो कि वांगजी की तरह थी, वो एकदम हेल्दी थी और बिल्कुल जैसे दूसरा वांगजी ही थी, सेम टू सेम। ये तो सच में मुझ पे ही गई है। वो उसे देखकर बहुत ज़्यादा खुश हो रहा था और उसकी मामा भी। हाँ तुम भी छोटे होते ऐसे ही थे, बिल्कुल ऐसे ही, कितने मासूम होते थे ना तुम, और अब तुम क्या ही बन गए हो। वो बच्ची को पकड़ रही थी और फिर उसने अपने बेटे के बारे में पूछा था, मेरा बच्चा किधर है? सर वो थोड़ा वीक है और इसीलिए हम उसे थोड़ी देर के लिए अंडर ऑब्जर्वेशन रखेंगे, वैसे आपकी बेटी बिल्कुल ठीक है। और वांगजी को अपने बेटे के लिए अब फ़िक्र ही हो रही थी, वो ठीक तो होगा ना।
और फ़िक्र नहीं थी तो बस विंग की नहीं थी। हाँ बस ठीक है, उसे शौक़ था ना मरने का, तो अब टाइम आ गया है, मर जाए वो, आराम से रहे। वो अब विंग के बारे में पूछ ही नहीं रहा था और फिर मामा ने पूछ लिया, और वो कैसा है? वो ठीक है, वो अभी होश में नहीं है, हम उन्हें रूम में शिफ्ट करने वाले हैं। वो जल्दी से बोल के अंदर ही चली गई थी और फिर विंग जो कि बेहोश ही था उसको रूम में शिफ्ट कर ही दिया था और वो वैसे ही अभी तक लेटा हुआ था। और वांगजी जो कि अपनी छोटी सी बेटी को पकड़ के अब इधर उधर घूमे ही जा रहा था, वो हाथ से ज़्यादा ही खुश था। हाँ अब तो और ज़्यादा ही मज़ा आने वाला होगा ना। बेटी, उसकी प्यारी बेटी जो कि सेम टू सेम उसी के जैसी है और अब तो विंग के दिल में और ही ज़्यादा दर्द होने वाला है। और बेटा कैसा होगा? हाँ बिल्कुल वो भी मेरे जैसा ही होगा। वांग जी यही सोच रहा था और तभी विंग को जैसे थोड़ी देर बाद होश आ गया था और वो बस इधर उधर देख ही रहा था। ओह माय ब्यूटीफुल वाइफ, उठ गए तुम, congrats, thank you so much तुम्हारा। उसने जाकर विंग की फोरहेड पर किसी की थी और उसे अपनी छोटी सी बेटी दिखाई थी। ये देखो हमारे प्यार की निशानी, अच्छी है ना, प्यारी है ना, क्यूट है ना, सेम टू सेम मेरे जैसी है। देखा तुमने कितना पावरफुल हूँ मैं। और हाँ ये एक नहीं है, एक और भी है, हमारा बेटा है, वो बहुत ज़्यादा प्यारा होगा मुझे पता है, लेकिन वो तुम्हारे रोने धोने की वजह से थोड़ा वीक है। मैंने बोला था ना अपना ध्यान रखा करो, लेकिन तुम तो खाते पीते ही नहीं थे। देखो सारा कुछ मेरी बेटी ने खा लिया और तुम्हारा बेटा थोड़ा वीक ही रह गया। वो अब हंसते हंसते खुशी से ही बोल रहा था और विंग को क्या ही फ़र्क पड़ता था, जो भी हो उसे कुछ नहीं फ़र्क पड़ता। उसने दूसरी बात तो उस बच्चे की तरफ देखा ही नहीं था जो कि अपनी बड़ी बड़ी आंखों से उसी की तरफ देख रही थी। अरे देखो तो, उठाओगे नहीं क्या? इसे मुझसे दूर ही रखो, मुझे कोई शौक नहीं इसको हाथ लगाने का, गंदा खून कहीं का। यू, मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। वांग जी गुस्से से आगे बढ़ा था और तभी नर्स उसके पास दौड़ते हुए आई थी। सर आपको जल्दी चलना होगा और आपकी वाइफ को भी। क्यों, कहाँ जाएं, क्या हुआ? वो आपके बेटे की तबीयत ज़्यादा ठीक नहीं है, वो बहुत ज़्यादा वीक है और वो नर्सरी में है। चलें सर उसको देख लें। वांग जी जो कि सच में अब परेशान हो गया था और विंग के दिल में भी पहली बार फ़िक्र ही पैदा हुई थी। हाँ उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो इसके बच्चे हैं ना, नाजायज़ बच्चे, गंदे बच्चे, गंदा खून, उसे क्या ही फ़र्क पड़ने वाला है। लेकिन फिर भी उसके दिल में जाने क्यों ही दर्द ही हो रहा था। वांग जी जल्दी से उसके लिए व्हील चेयर ले आया था और वो उसको बिठा के अब नर्सरी में लेके जा रहा था जहाँ पे उनका दूसरा बच्चा था, उनका बेटा था।
बेबी को उसकी दादी ने पकड़ लिया था। वो भी साथ जाना चाहती थी, लेकिन वांगजी ने उन्हें मना ही कर दिया। वो नहीं चाहता था वहाँ पे बच्ची रोए और दूसरे बच्चे डिस्टर्ब भी हों। वो अब नर्सरी में जा रहे थे और वहाँ पे उनका बच्चा ही था, जो कि बस शायद ज़िंदगी की आखिरी साँसें ले रहा था और विंग की आँखों से जैसे एकदम से आँसू ही गिरने शुरू हो गए थे। वो पूरा का पूरा विंग जैसा ही था, उसी की जैसी बड़ी बड़ी आँखें थीं और वो सेम टू सेम जैसे विंग की कॉपी था। ये ज़रूर दूसरे राउंड में बना होगा। वांची जो कि आप ज़बरदस्ती मुस्कुराते हुए बोल रहा था, लेकिन विंग जो कि कुछ भी रिएक्ट नहीं कर रहा था। वो बच्चा जो कि ऐसे शीशे के बॉक्स में ही था और वो आहिस्ता आहिस्ता अपनी टांगें हिलाए जा रहा था और वो हद से ज़्यादा वीक था। उसके हाथों पे जैसे ड्रिप्स ही लगी हुई थी और विंग जो के पास रोए जा रहा था उसको देख के। और वांगजी ने अब नर्स से कह के उस बच्चे को निकलवा ही लिया था। अरे क्यों रो रहे हो पागल, ये मेरा बेटा है, स्ट्रॉन्ग बेटा है, ठीक हो जाएगा ये, और तुम्हें क्या ही फ़र्क पड़ता है, क्यों ही रोए जा रहे हो तुम। विंग ने जैसे बच्चे को पकड़ लिया था और वो उसको देख ही जा रहा था। वो इतना प्यारा बच्चा था और उसको तो जैसे अपनी बेटी की याद ही भूल गई। उसे तो ये भी भूल गया था कि ये बच्चा भी वांगजी का ही है। हाँ, ये भी नाजायज़ बच्चा है। वो उस बच्चे को देख रहा था जो कि थोड़ी थोड़ी आंखें खोल के अब विंग की तरफ देख रहा था और विंग ने उसे सीने से लगा लिया। I am sorry मामा बहुत ज़्यादा बुरी है ना, मैं बहुत बुरा हूँ, मैं तुम्हें प्यार नहीं कर सकता क्योंकि तुम अपने इस बाप की औलाद हो। मैं चाहता था तुम दोनों मर जाओ, लेकिन तुम दोनों ने जिंदा होना था, यहाँ पे आना था मुझे और तकलीफ़ देने के लिए, और देखो तुम आ गए। लेकिन अब मैं बिल्कुल नहीं चाहता तुम मरो, तुम्हें कुछ हो। तुम कितने क्यूट हो, तुम कितने मासूम हो, तुम्हारा तो कोई कसूर नहीं है ना, तुम्हारा बाप ही जानवर है। प्लीज़ जल्दी से ठीक हो जाओ, मैं तुम्हें ऐसे नहीं देख सकता। वो जैसे रोए जा रहा था और उसने बच्चे को सीने से ही लगा रखा था और वांगजी देख रहा था विंग कैसे उस बच्चे के लिए रो रहा था। वे क्या ही बातें किए जा रहे हो तुम, इसे कुछ नहीं होगा, ये ठीक हो जाएगा। और मैंने बोला ना मैं इसका इलाज करवाऊंगा, थोड़ा वीक है तो क्या हुआ, हम इसको यहाँ पे रखेंगे नर्सरी में, ये जल्दी ठीक हो जाएगा। और तुम्हें इसलिए इससे ज़्यादा प्यार फील हो रहा है ना कि ये तुम्हारे जैसा है, है ना। मेरी बेटी से तो तुम बिल्कुल प्यार नहीं कर रहे थे, उसे तो उठाया तक नहीं, और इसे लेके कैसे आप रोए जा रहे हो। इधर लाओ मुझे दिखाओ। वांगजी ने उससे बच्चा लेना चाहा था, लेकिन विंग जो के बस ऐसे ही बच्चे को सीने से लगाए रोए जा रहा था। उसने देख लिया था अपने बच्चे की आहिस्ता आहिस्ता चलती सांसों को वो फील कर चुका था और उसे पता था वो बच्चा अब नहीं बचने वाला।
और उसने बस अपने बच्चे को अलग करके देखा ही था और उसका बच्चा भी उसकी तरह और उसकी माँ की तरह ही था। हाँ, वो भी बर्दाश्त नहीं कर पाया इस दुनिया में आना और ना ही उसे कबूल था वांगजी जैसा बाप, इसलिए वो इस दुनिया को पास छोड़ के जा ही चुका था। और विंग जो कि अब दोबारा से अपने बच्चे की लाश को लेके रोए जा रहा था और वांगजी जो कि शौक ही खड़ा रह गया था। उसका बेटा उसकी आंखों के सामने मर चुका था और वो तो जैसे कुछ बोल ही नहीं पा रहा था और उसके दिल में हाथ से ज़्यादा ही दर्द हो रहा था। उसे तो प्यार नहीं था ना अपने बच्चों से, वो तो बस इनको एज ए वेपन यूज़ करने वाला था, एक हथियार के तौर पर, एक मोहरे के तौर पर, विंग को तड़पाने के लिए, चलाने के लिए। लेकिन उसका बच्चा मर गया, उसने कभी नहीं सोचा था। उसके दिल में आज से ज़्यादा ही दर्द था और उसकी आंखों से भी आंसू निकल ही रहे थे और उसने आगे बढ़ के जैसे विंग को आगे कर लिया। ये मर गया है, ये मर गया भी, मैं इसे नहीं बचा सका। मैं कितना ज़्यादा पावरफुल था ना, मेरे पास सब कुछ था, लेकिन मैं अपने इस छोटे से बच्चे को नहीं बचा सका। दूर हो जाओ मुझसे, दफ़ा हो जाओ तुम जानवर कहीं के। विंग ने अपनी पूरी कुव्वत से उसे धक्का ही दिया था और अब वो जैसे बच्चे को देख के रो ही रहा था और नर्स जो कि आगे बढ़ के बच्चे की लाश को लेना चाहती थी, लेकिन विंग ने उसे मना ही कर दिया था। ये मेरा बच्चा है, मैं इसे अपने पास ही रखूँगा, ये कहीं नहीं जाएगा, ये ठीक हो जाएगा। वो उस बच्चे की तरफ देख के बोल रहा था और बच्चे ने अब कहाँ ही उठना था। विंग जो पास रो रो के अब पागल ही हो रहा था और वांगजी जो कि अब दोबारा से विंग की तरफ देख रहा था। तुम बहुत बड़े ड्रामेबाज हो, ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है अभी। तुम ही चाहते थे ना मेरे बच्चे मर जाएं और देखो तुमने एक को तो मार ही डाला और अब तुम दूसरे को भी मार डालोगे। मैं तुमसे पहले भी नफ़रत करता था, मैंने कोशिश की कि हमारे रिश्ते में कुछ बेहतरी आ सके, मैंने तुम्हारा ख्याल रखा, मुझे लगा शायद तुम हमारे बच्चों को एक्सेप्ट कर लोगे, लेकिन तुम बहुत बुरे हो, तुमने मेरे बच्चे को मार ही डाला। अब तो तुम्हारे दिल में सुकून आ गया ना, बोलो अब तो तुम सुकून से हो ना। वो जैसे विंग को झिंझोड़ते हुए ही बोल रहा था और विंग ने क्या ही बोलना था, वो बस रो ही सकता था। वांगजी जैसे उसके ऊपर इल्ज़ाम लगा ही रहा था और भला क्या कोई माँ भी चाहती थी कि उसका बच्चा मर जाए। हाँ विंग पहले चाहता था लेकिन अब तो नहीं। और विंग ने अब गुस्से से उसकी तरफ देखा था। ये मेरी वजह से नहीं मरा, ये तुम्हारी वजह से मरा है और बहुत अच्छा हो गया, बहुत ज़्यादा अच्छा हो गया कि ये मर गया, क्योंकि ये मेरा बेटा था, ये मेरे जैसा था और बहुत अच्छा हो गया ये इस दुनिया में आते ही चला गया, क्योंकि इसे भी तुम्हारे जैसा बाप नहीं चाहिए था। तुम्हारे जैसा बाप होने से इसने मर जाना बेहतर समझा। और देखो ये भी मेरी माँ की तरह गैरतमंद था, इसने अपनी जान दे दी और जैसे मेरी माँ मर गई ये भी मर गया, मेरा हस्बैंड मर गया, सब मर गए, तुमने सब कुछ छीन लिया मुझसे और बहुत अच्छा हो गया, अगर ये ज़िंदा रहता तो कल को कोई और तुम्हारी तरह का जानवर इसे भी नोच डालता जैसे तुमने मेरे साथ किया था। बहुत ज़्यादा अच्छा हो गया, मैं बहुत खुश हूँ, ये मर गया। वो रोते रोते बोल रहा था और वांगजी के पास आप कहने के लिए कुछ नहीं था। वो क्या अपने बच्चे के मरने पे भी खुश हो सकता था, उसने कभी नहीं सोचा था। तुम ऐसे कैसे कह सकते हो वी, मैं कितना ही बुरा होऊंगा लेकिन क्या मैं अपनी औलाद के लिए भी बुरा हूँ? हाँ तुम बुरे हो, और जो बुरा होता है वो सब के लिए बुरा होता है। अब तुम रहो अपनी बेटी के साथ, और तुमने सही कहा, ये सच में मेरा ही बच्चा था और मेरे बच्चे ने मेरी तकलीफ़ देख ली थी और वो इसीलिए इस दुनिया से चला गया। मुझे मज़ीद दर्द नहीं दिया उसने। विंग बास बोल रहा था और आप वांगजी जो कि उससे वैसे ही वापस ला चुका था और अब उनकी बेटी भी तो रोना ही शुरू हो गई थी। शायद वो भी अपने भाई के मरने का गम ही मना रही थी और वांगजी ने उसे उठा लिया था। चुप हो जाओ बेटा, तुम्हारी माँ को तुमसे कोई प्यार नहीं है, लेकिन तुम फिक्र नहीं करो, तुम्हारे पापा हमेशा तुमसे प्यार करेंगे और मैं तुम्हारा ख्याल रखूँगा। चाहे ये तुमसे कितनी ज़्यादा नफ़रत करे, लेकिन तुम्हारा बाप हमेशा तुम्हारे साथ रहेगा। वो बच्ची को सीने से लगाए बोले जा रहा था।